नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों आप देख रहे हैं डोज साउंड कंपनी का 3वे crossover, जो कि बेस यानी वूफर, ट्रिबल यानी कि tweeter और मीडियंट यानी कि मिड रेंज के लिए होता है। ये 3वे crossover है और हमारा 3वे स्पीकर बॉक्स में यूज होता है। इसका एक फंक्शन समझाने के लिए मैंने आप लोगों के लिए एक छोटा सा प्रैक्टिकल बनाया है, जिसको मैं आप लोगों को चेक करके दिखाने वाला हूं अपने एलसीआर मीटर पे। बेसिकली फ्रेंड्स, इस crossover में हमारे दो कैपेसिटर लगे हुए हैं 4.7 माइक्रोफैरेड के, और ये दोनों कैपेसिटर हमारे इस स्विच के ज़रिए कनेक्ट होते हैं। इस स्विच की पोजीशन चेंज करने से क्या फ़र्क पड़ता है हमारे मिड रेंज की फ्रीक्वेंसी पे, वो मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ। मैंने लास्ट टाइम जो सर्किट डायग्राम बनाया था उसमें मैंने ये ही दोनों कैपेसिटर आप लोगों को दिखाए थे जो कि पैरेलल में कनेक्ट है, और यहाँ पर आप एक स्विच देख रहे हैं जो अभी ओपन है। जब ये स्विच क्लोज हो जाएगा यानी कि कनेक्ट हो जाएगा इससे, तो इन दोनों का कैपेसिटेंस डबल हो जाता है। वो आप लोगों को मैं आज प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ। ये जो आप देख रहे हैं 4.7 माइक्रोफैरेड के दो पीएफ कैपेसिटर देख रहे हैं, जिनको मैंने पैरेलल में कनेक्ट किया है। अब पैरेलल में कनेक्ट करने के बाद मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ इस स्विच का फंक्शन क्या है। यानी ये जो स्विच आप देख रहे हैं सेम वैसा ही स्विच है जैसा कि स्विच यहाँ पर लगा हुआ है ये। अब इस स्विच के ज़रिए मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता हूँ ताकि आप समझ पाएँ कि आपको ये स्विच कहाँ पर रखना चाहिए और कैसे ये फंक्शन करता है। अभी मैंने अपना एलसीआर मीटर 20 माइक्रोफैरेड पे रखा है और मैं इसको ऑन करने जा रहा हूँ। तो आप देखिएगा ये जो कैपेसिटेंस दिखा रहा है अभी 4.8 माइक्रोफैरेड दिखा रहा है, एक पीएफ कैपेसिटर का ये कैपेसिटेंस दिखा रहा है। अब जब मैं इस स्विच को ऑन कर दूंगा तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों कैपेसिटर का कैपेसिटेंस डबल हो गया है, वहाँ पर वैल्यू चेंज हो गई है और 9.6 हो गई है। जैसे ही मैं इसको ऑफ करूँगा तो वो फिर सिंगल पीएफ कैपेसिटर का कैपेसिटेंस दिखाने लग जाएगा। यही फंक्शन होता है हमारे इस स्विच का जो दिया गया है। ये हमारे कैपेसिटेंस चेंज करता है, यानी कि इन दोनों कैपेसिटर को, ये जो दो कैपेसिटर लगे हुए हैं इनको पैरेलल में कनेक्ट करता है ये स्विच। इस स्विच पे फ्रेंड्स 3 लेग होती हैं, एक लेग को इन्होंने आइडल छोड़ दिया यानी कनेक्ट नहीं किया है, लेकिन ये दोनों लेग पे इन्होंने सोल्डरिंग कर रखी है। जब ये स्विच इस कंडीशन में होएगा तो ये दोनों लेग कनेक्ट हो जाएंगी और दोनों कैपेसिटर हमारे पैरेलल में कनेक्ट हो जाएंगे। जब आप इस स्विच को इस तरफ कर देंगे तो क्या होगा कि ये दोनों पैरेलल में कनेक्ट कैपेसिटर आपस में अलग हो जाएंगे, यानी कि सिंगल कैपेसिटर की वैल्यू जाएगी हमारी मिड रेंज में। लेकिन यहाँ पर मिड रेंज में इन्होंने एक कोयल भी दी है 0.45 मिली हेनरी की, जो कि रीसेटेबल स्विच के थ्रू होते हुए हमारे मिड रेंज में जा रहे हैं। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ। हमारा जो मिड रेंज होता है, यदि आप लोगों के पास ऐसा crossover नहीं है तो आप अपने मिड रेंज पे ऐसा कैपेसिटर लगा सकते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक, जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। बट फ्रेंड्स, ये रिकमेंडेड नहीं है। इस इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर की लाइफ जो है काफ़ी कम होती है। crossover ही हमारा सबसे अच्छा होता है। हालांकि ये 12 डीबी crossover बताया गया है, हम आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे कि ये 12 डीबी है या नहीं है। ये मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल करके एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से। अभी मैं आप लोगों को दिखा रहा था इसका कैपेसिटेंस। ये देखिए, इसको मैंने कनेक्ट तो कर दिया ये, लेकिन वन दिखा रहा है वहाँ पर। वन इसलिए दिखा रहा है फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को सबसे पहले इस कैपेसिटर को दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। ये जो कैपेसिटर है ये 47 माइक्रोफैरेड का और 250 वोल्ट का है। तो 47 माइक्रोफैरेड है ये, जबकि मैंने अपना एलसीआर मीटर जो है वो 20 माइक्रोफैरेड पे सेट कर रखा है। 20 माइक्रोफैरेड कम है इसलिए उसने वन दिखा दिया। अब जैसे ही इसको मैं 20 के बाद 200 माइक्रोफैरेड पे करूँगा तो ये इसकी वैल्यू एग्जैक्टली दिखाएगा, जो कि दिखा रहा है 44.3, यानी 44 माइक्रोफैरेड ये दिखा रहा है हम लोगों को। तो इस तरीके का पीएफ कैपेसिटर ना हो तो आप इलेक्ट्रोलाइटिक यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ अगर आप ऐसा पीएफ कैपेसिटर लेके आप आएँ तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इनकी लाइफ ज़्यादा होती है। ये सिक्स डीबी का crossover हो गया है और इसको ट्वेल्व डीबी का बताया गया है। मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल करके सिर्फ एक फंक्शन इसका बताया है स्विच का, जो कि ये छोटा सा प्रैक्टिकल आप लोगों के लिए मैंने बनाया था। Thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और इसी सीरीज़ के आगे वीडियोज़ ज़रूर देखते रहिए।